Hello friends, welcome back to our channel. आज हम बनाएंगे पनीर की एक फ़ेमस रेसिपी जो कि है पालक पनीर। तो चलिए फिर बनाते हैं पालक पनीर। यहाँ पर हमने एक बड़ा बर्तन ले लिया है जिसमें हमने थ्री टीस्पून ऑयल डाल दिया है। और यहाँ पर हमने प्लेट में लिया है दो टीस्पून हमने बारीक कटा हुआ जिंजर ले लिया है, अदरक, और 10 से 12 हमने यहाँ पर ली है लहसुन की कलियाँ, और तीन तीन हमने ली है हरी मिर्चें, और दो हमने मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, और एक हमने टमाटर ले लिया है मीडियम साइज़ का, जिसे हमने रफली चॉप किया है। और यहाँ पर हमने लिया है एक तेज़पत्ता, तीन काले मिरे, एक लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक हमने लिया है हरी इलायची। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे गरम मसाले। गरम मसालों के बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और मिर्ची। इन सभी को हम सौटे कर लेंगे और इसी के बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हमें सॉफ्ट होने तक भूनना है।
हमने यहाँ पर प्याज सभी रेसिपी जो भी Ingredients लिए हैं वो सभी रफली चॉप किए हैं, क्योंकि हमें इसका फाइन सा पेस्ट ही रेडी करना है।
और ये देखिए यहाँ पर हमारा प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अभी इसी में हम tomato भी ऐड कर देंगे। Tomato के थोड़ा सॉफ्ट होते ही हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। सूखे मसालों में हमने लिया है दो डेढ़ टीस्पून हमने लिया है धनिया पाउडर, दो टीस्पून हमने red chilli powder लिया है, आधा टीस्पून हमने हल्दी पाउडर लिया है, आधा टीस्पून garam masala, एक टीस्पून लिया है नमक और एक टीस्पून हमने लिया है गेहूं का आटा, जिससे हमारे पालक पनीर में एक अलग ही टेस्ट आएगा। इसे हम ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे हमने टू फिफ्टी ग्राम्स जितना पालक ले लिया है, इसे हमने अच्छे से धोकर लिया है।
इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और पालक बहुत सारा दिखता है, लेकिन इसमें जाने के बाद ये छोटा थोड़ा ही हो जाएगा। और इसी में हम अभी डालते हैं दो से तीन टी टेबल स्पून हमने यहाँ पर लिया है हरा धनिया। हरा धनिया से भी टेस्ट हमारा अच्छा आता है पालक पनीर का। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पकने देते हैं। ये पूरा अच्छे से मैश होने तक हम इसे पका लेंगे। इस तरह से कौन-कौन पालक पनीर बनाता है हमें नीचे कमेंट करके बताइए। और
और अगर आज की रेसिपी आपको हमारी अच्छी लगी है तो उसके लिए भी नीचे कमेंट करिए और लाइक करिए। और इस ये देखिए यहाँ पे अच्छे से मैश हो चुका है। अभी हम इसे मिक्सी के बर्तन में निकाल लेंगे और इसका एक फ़ाइन सा पेस्ट हम रेडी कर लेंगे।
अभी हम बनाते हैं ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए हमने यहाँ पर बड़ा बर्तन ले लिया है, जिसमें हमने टू टेबलस्पून जितना oil ऐड किया है। और इसी में जो हमने पेस्ट बना लिया था, देखिए कितना सुंदर कलर दिख रहा है, वो पेस्ट भी हम इसी में ऐड कर देंगे। और जो जिस बर्तन में हमने पेस्ट बनाया था मिक्सी के जार में, उसमें हम पानी डाल के वो पानी भी इसमें ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से चलाते हुए इस पर ढक्कन रख देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से पकने देंगे। और ये देखिए यहाँ पर हमारा पेस्ट, इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने सारे tomato, ओनियन, पालक सभी हमने पका लिया था पहले ही। और देखिए आप कंसिस्टेंसी कैसी है। अभी इसमें हम तीन टीस्पून जितना दही मिला लेंगे, फ्रेश दही है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है पालक में थोड़ा कड़वापन रहता है, तो वो कड़वेपन के लिए हम इसमें थोड़ा सा तीन टीस्पून जितना दही ऐड कर देंगे। दही से हमारे पनीर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। दही को हमें अच्छे से फेंट कर मिलाना है। अभी ग्रेवी को हम ढक्कन रखकर अच्छे से पकने देते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है और आप कलर भी देख सकते हैं। अभी इसमें हम पनीर ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसे हमने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। पनीर को हमें फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे ऐसे ही ऐड करके दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम जायफल का पाउडर ऐड कर देंगे। एक पिंच ही जायफल का पाउडर ऐड करेंगे और आधा टीस्पून हमने यहाँ पर कसूरी मेथी ले ली है, जिसे हमने ड्राई रोस्ट कर लिया था तवे पर, उसका भी पाउडर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। जायफल पाउडर डालने से हमारे palak paneer में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर हम ढक्कन रख के इसे हम थोड़ी देर के लिए पकने देते। एक जैसे ही एक बॉईल आ जाता है, हमारी ग्रेवी यहाँ पर रेडी है। ऊपर से हमने एक पनीर के टुकड़े को ग्रेट करके डाल दिया है गार्निशिंग के लिए। और यहाँ पर हमारा palak paneer रेडी हो चुका है। अगर आपको आज की हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और subscribe करिए।
और आज की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी है प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताइए। और हमारा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you. फिर मिलेंगे ऐसे ही नई रेसिपीज़ के साथ।